मैं भारत को भरतियता की माननिता के आधार पर शेसे खड़ा करना चाहता हूँ उस काम में लगा हूँ अब माताओं को एक छोटी सी बात कहनी है कि हमारे घर में अक्सर माताई गर्भा वस्था में जब आती है न तो आज कल एक बीमारी हो गई है कि डॉक्टर के पास जाओ, हस्पीटल में जाओ, बच्चा भाते होगा, फिर डॉक्टर उसको कहता है सीजेरियन करो, पेट काट के बच्चा निकालो जिस मा को एक बार ऑप्रेशन हुआ, उसकी जिंदगी नरफ हो जाती है बताए क्या होता है, मैं अब आपसे डॉक्टर की बात कहना चाता हूँ जिस मा को बच्चे के जंब के लिए पेट कटा, उस मा को जिंदगी भर वजन बढ़ता रहता है अब वो मोटी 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 होती ही जाती है अब वो मा सोचती है कि मैं तो कुछ खाती नहीं, फिर भी बजन क्यों बढ़ता वो बजन बढ़ता सीजेरियन आपरेशन के कारण और उस बजन को कोई कम नहीं कर पाता है फिर उस बजन के कारण गुटनी दुखते हैं, कमर दुखती हैं फिर सब बीमारी आती है तो इसलिए माताओं को लिमितन है कि बच्चों के जन्म के लिए कभी भी ऑपरेशन ना कराण फिर आप बुलेंगी क्या करें मेरी दो-तीन बात हैं ध्यान से सुन लेना और यह सब बहनें भी सुन लें इस बात को कभी भी किसी मा को गरभा वस्था हो तो इसको आपरेशन ना कराना पड़े इसके लिए छोटे-छोटे दो-तीन उपाई पहला उपाई यह है कि हर दिन रात को मा को गाई का दूद पिलाना घी गाई के गी देशी और गाई का दूद देशी गाई का तो गाय के दूद में एक चमच घी मिला, थोड़ी सी उसमें हल्दी मिला, रोज रात को पिलाना, जब मां को गर्भावस्था होती है ना, उसको बच्चा स्वस्थ तंदुरूस्थ पैदा होना चाहिए, बीमार ना हो, बच्चे के स्वस्थ पैदा होने का सबसे बड़ा केल्शियम अगर शरीर में जादा है ना, तो हड़ियां लचीली रहती है, और हड़ियां लचीली रहना, तो सारा शरीर फ्लक्सिबल होता है, और शरीर लचीला हो, तो गर्भ से बच्चा आसानी से बाहर आता है, उसको तकलीफ नहीं होती जादा, मां को भी तकलीफ नहीं होती इसलिए शरीर में लचीला पन लाने के लिए केल्शियम चलिए तो केल्शियम खिलाओ माँ को केल्शियम का मतलब वहता है चूना खिलाओ चूना समस्थ है पान में जो डगाते हैं और जो पुताई करते हैं पुताई वाले चूने को पानी में डाग दो 20-25 दिन पड़ा रहने तो ठंडा हो जाएगा फिर पानी उपर आ जाएगा चूने नीचे बढ़ जाएगा उसमें से एक छोटा सा चुटकी बर चूना जीरे के दाने के बराबर देहू के दाने के बराबर किसी भी गर्वमती मा को खिलाना है पा नो महीने लगातार खिलाने जो माने थोड़ा थोड़ा चूना रोज खा लिया ना महीने उसको कभी भी ऑपरेशन की जरुरत नहीं पड़े और जिस माने रात को दूट पिया भी डालके उसको कभी ऑपरेशन की जरुरत नहीं पड़े ठीक है हमारे बच्चे जो ऑपरेश प्रिश्पर में देखता हूं सीजेरियन जितने बच्चे हैं माता पिता को तकलीफ करते हैं खुद को तो जिन्दगी पर तकलीफ देने वाई इसलिए कोई भी बच्चा भगवान की करपासे स्वस्त और तंदुरुस्त दुरुस्त पैदा हो इसके लिए सब यवस्ताइं भगवान में शरीर में कर रखी हैं बस थोड़ी सी सावधानी की ज़रुरत है तो माता इसको यार रखें सभी भी गर्ववती माओं को बहनों को रात को दूद पिलाना घी डालके थोड़ी हल्दी डालके और सबेरे चूना खिलाना दूद दही में नहीं तो छाच में नहीं तो दाल में नहीं तो सबजी में नहीं तो पानी में मिला ठीक है और एक नेवे माताओं से अगर हो जाए तो कि जो गर्ववती माताओं हैं वो भी और स्वस्थ माताओं वो भी और भाई भी कर सकते हैं इस काम को 15 मिनिट रोड चक्की चलाना क्या कहते हैं उसको? घट्टी यह जो घट्टी होती है ना यह दुनिया की सबसे बहतरी इन एक्सरसाईजर है इस घट्टी को चला के मैंने देखा इस घट्टी को चलाने में सबसे ज़्यादा दबाव पड़ता है पेट पर और मा के पेट में गर्वाशे होता है तो बार बार जब आप गट्टी चलाते हैं गर्वाशे है जो है ना एक तो क्लाकवाईज और एक एंटी क्लाकवाईज दोनों तरफ गूंगता है और पंद्रे मिनिट रोज आपने यह घुमा दिया तो बच्चा तो एकदम स्वस्थ दुरुस्त और तंदुरुस्ती होगा और बिना मा को तकलीफ के होने वाला क्योंकि गर्वाशे में फ्लक्सिबिलिटी अगर है किसी भी मा के तो बच्चा तो आराम से बाहर आएगा तो पंद्रे मिनिट माताईं घटी चलाएं अगर गर्वावस्था में हैं तो स्वस्थ हैं तो भी चला सकते हैं और भाई लोग घटी इसलिए चलाएं कि पेट अंदर हो जाएगा सवाव ये आजकल सबकी तोन बाहर निकल आई है माताओं का पेट बाहर आए तो समझ में आता है वो गर्वावस्था में ये पुरुष किस चक्कर में पेट बाहर में आए इनकी तोन बाहर क्यों आनी चाहिए तो ये अंदर जाना चाहिए और अंदर लेजाने का सबसे सरव उपाए है घटी चलाए पंद्रही मिनित चलाओ लेकिन लोग चलाओ सब पेट अंदर चलाए